हलो गाईज असलाम अलेकुम तो कैसे आप सब उम्मीद करता हूँ कि आप सब खेवेस से होगे आज कब लोग स्टार्ट किया हूँ और कल इनों ने बहुत सारा काम किये थे हमारी मैडम ने और आज फिर से उसे उतने ही बरतन दोने है और वो बरतन दो रही है लेकिन एकदम अच्छी क्यों जो काम करी तो बहुत बड़ा आइसान कर ली हम लोगे उपकर काम कर तो है और यह इतने से बरतन इसको दोने का इसा कंटा ला रहा रहा यह सचेटी एसा फिर भी मैने उसको बोला कि मैं काम ओली लेकर आता लाओ क्या है लेकिन एक बुलती कि बुड़ी ले ख्यूथ पर दिखरी भी नहीं अच्छी बराबर से क्या कर रही तो अब दिखरी यह बर्ताने दो रही है तो नहीं आता है चिर्णा नहीं पानी भी नहीं आता है क्या करने का दो नहीं कर रही है कुछ इसका मतलब और निकादी अरे महीं क्या करने है तो दिन भर गाये बाहर ही रहता हूँ क्या मालब ना मुझे तो गये मेरा दिमाग खाखा के अभी बाहर गये और मेरा काम चली रहा है भी बरतंधोरियों मैं और ना सही में पैरदरा देरे कल बहुत ज्यादा खड़ी रही ना मैं इसके लिए तो मुझे एक पैन किलर लाके दी अभी और अभी मैं नाश्टा करी थी थोड़ा अब खाने के बाद में खाना नाश्टा करी समझ दो खाना खाऊंगी ना उसके बाद में दवाई खाके थोड़ा सो जाती हूं बरतंधोरियों है बस और देखा रेगुलर तो हर लेडिस को इतना ही काम रहता है ऐसी कोई नहीं बात नहीं है मैं हमेशा करती बहुत ज्यादा कल खड़ी थी ना तो मेरे पैर हो ज्यादा दरवत दे रहे थे इसके लिए तो चलो अभी मैं क्या कर रही हूं मैं हां में बरतंधोरियों तो आप लोगों से मिलती हूं मैं थोड़े थाइम से हैलो गाईस असलाम अलेकूम तो जब मैंने आप लोगों को स सलाम ने करी और अभी मैं अच्छा सा आराम करके उठी हूं मतलब दो तीन घंटा में सोई और गाईस देखो यह व्लोग आपको लेट मिलने वाला है मतलब एक दिन लेट मिलेगा क्यों तो देखो मेरा वाइफाई का थोड़ा सा प्रॉब्लम चड़ रहा है नेटवर्क इ चीजे मुझे भी कटवर्ड भी करनी है तो मैं बहुत चुला आपको दिखाती हूं तो यहां पे आलू कट कर रही हूं मैं प्यास कट कर रही हूं यह देखू पता नहीं इसे बारिश के वाज़े से प्यास खराब नहीं कर रही है तोड़ी कि हर प्यास के अंदर कुछ ना कुछ तो है खराब है का समझें प्यास थोड़ी खराब है बारिश में तो इसके लिए अभी फटा-फट से कट कर रही हूं और पता नहीं चाकु को क्या आउन्या इसको पोड़ा साइस का निकति मिलाज तो मैं ना ऐसा यह जो प्याला है न तो पहले को ऐसा घृसती ना तो अच्छी तेज हो जाते है धार आती में तो चलिए फटा-फट कट करते हैं प्यास हमारी तीन-चार प्यास कट करनी की है और उसमें से भी दो खराब निकल गए उपर से एक्दम अच्छी है और अंदर से पता नहीं क्यों इसे आ लिए तो तीक है दो तो देखो मैंने ना प्यास को चॉप करके लिए अभी मैं आलू कर रही हूं कट यह देखो तो यहां पर मैं कर रही हूं आलू को कट फटा-फट यह तो देखो ना बच्चे लोग को लगी है भूख और मुझे जली जली खाना भी बना की दनाना है और में कुछ काम तो हैंने मैं वैसे तो मैं सोची चलो आप लोगों को मैं तो हमेशा देखो सारे चीजे्ज़े में पहले जलोग को डिखाती हूं लेकिन इस बार में सोचि चलो cuts करें विभी आप लोगों को दिखाती हूं ना तो फिर आज देखो ना जो मैंने प्याज लेके आए थी ना आज में मार्किट गए थी तो मैं आप लोगों को बताई नी वो तो मार्किट से जब मैंने लेके आई आलू फिर बाद में प्याज वगेरा तो ये सब ना अंदर से जो आलू थे ना अंदर से काले निकल रहे थे और प्यास भी पता नहीं क्यों खराब निकर रही थी आप लोग ने देखे रहेंगे और फिर मैंने देखी तो फिर मैंने धनिया जो है ना हरा धनिया वह एकदम अच्छे से साफ सुत्रा तोड़ी क्यों तो देखो बारिश का टाइम है अंदर कुछ भी केड़े मकोड़े र लेकिन एकदम फ्रेश है तो इतने महेंगे बापरे खोड़ा भी भाव उसका कमने हुआ मुझे लगा था कि कम हो जाएंगा लेकिन हुआएंगी समझेगे चलो अभी तमाटर कट करके फिर मेरी सारी तयारी हो जाएंगी तो देखो आज मैंना आट-दस दिन के बाद में मा मनांगा रही थी, मैं मारे कित मैं से तो वह सोनु या फिर उसके पपा लेकिन आरे तो आज मैं कूद गई थी तो आज मैंने देखी मार्केट में मुझे लगा भाव मुझे लिगा बहते हि 줄 गो मैंने वैसे लेकिन फोड़े अच्छे फ्रेश लग रहे थे और एक्दम च् किमा आलू की मा कीमा की रेसिपी दाल रही हूं एक कप ऑईल तो नहीं तो चलिए गाइस बिसमिल अबल की स्टार्ट करते हैं हमारी कीमा आलू की मा कीमा की रेसिपी के अंदर दाल ची निके दो तीन तुकड़े थोड़ा सा शाजी रा माच्चे हरी लाइची और दो तीन लोंग के अब इसमें दाडरी में प्यास कि मैं इसमें दाडरी हूं अधरा कलसुन का पेस्ट में दाड़े लाल मिर्ची पाउडर ओएल में दाड़े ना तो उसका कलर अच्छा हैंगा फ्राइख होने देगे अच्छे से और यह है मालवनी मसाला इससे ना जो ग्रेवी रहता ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है मालवनी मसाले से वह भी दाले हूं एक चम्मज और एक चम्मज धनिया पाउडर एक दो चम्मज दाल देंगे अब मैं इसमें आट करहें हूँ टमाटर कर आए अब इसमें आट कर रही हूँ आदय चम्मज हल्दी और हल्दे आट करने के बाद में फिर मैं इसमें आट करूंगी एक चमच या फिर देड चमच नमक मतलब कीमे के हिसाब से मैंने इसमें नमक एट करी और फिर इसमें मैंने एट करी हूँ कीमा और कीमा डाल के फिर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिए और अच्छे से मिक्स करने के बाद में फिर मैं इसी में डाल दूंगी जो मैंने आलू कट करी थी न वो और आलू डालने के बाद उससे वापस से मैंने अच्छे से मिक्स कर ली और प्लेट से कवर करके मैंने इसको पकने के लिए छोड़ दी जब तक हमारा कीमा पक नहीं जाता तब तलग तो चलो मैंने न कीमा तो बना चुकी हूँ और रोटी मेरी दुफेर की पच्ची भी थी वही और थोड़े सा राइस अभी बना लूँगी तो बस यही और यहां पे रेको मेरी मूनों का चल रहा है होमवर्क यह देखो मेरी आई स्कूल से आने के बाद होमवर्क करी सोनु अर भी पढ़के सोनु ने वारिस और आयत को दुकान पे लेकी गई चीप्स वगेरा लेने के लिए कुछ और काम तो हो गया है अभी क्या करू करके बैठी थी ती एसी और अभी तक सोनु के पपनी आए पता अभी तक आए नहीं और आएंगे तो फिर हम लोग खाना भी नहीं काएंगे बी कीमा वैसे बना नहीं है बंड रहा है तो यहां पे मेरी मॉना ने हमवर्क कर ली बस इतना ही बाक्य बाक्य को हो जाएंगा फिर कितना ये लेवल तक टेबल लिखने है लेवल आपर मैं कीमा देख रही हूं पका की नहीं तो तो देखो कीमा न अच्छे से पक गया है अच्छे पक देखो मस्त बनाना तो ना यहां पर मैंने इकम थोड़ा साना पानी आइट करी और इसमें अभी हरा धनी आइट कर्यूंग कि मेरे ना कश्मीरी लाल में इस खतम हो गए ना इसलिए कलर लग रहा नहीं है सही लेकिन खुश्बू बहुत अच्छी आ लिए मस्त बनता है इस स्टाइल में बनाती हूं ना हमेशा बनाती मैं ऐसा तो बहुत ज्यादा अच्छा बनता है कीमा ये देखो इसकीमा बन गया और थोड़ा सा चिपक गया में उदर जाके बैड़ गई ना ध्यानी ने दी मतलब फोड़ी से निचे पेंदे में चिपक गया समलो नौर्म मस्त एक दम देखो खुश्बू बहुत अच्छे आ रही इसकी और यहां पे मैंने राइस बनने के लिए रखी और स्टीम राइस बना रही हूं मैं बॉइल करके सुबा की तैयारी कर रही हूं मैं तीकी भाजी तोड़ के रखती हूं अब भी तोड़ेंगे ना तो सुबा में जटपट बनाते आता क्या है वर्बुक लेंगे तो अभी मैं में इतीकी भाजी तोड़ रही हूं और यहां पे सोनू है ना पढ़ाई कर रही हूं तो यहां पे सोनू की पढ़ाईचल रही है लेर्न कर रही है सोनू मेरी और यहां पे आयत भी लेर्न कर रही है पढ़ाई कर रही मतलब है ना आती इधर देख ऐलो बाजी हो गई तोड़के अभी मैं इसको ना ये थैली में दाल के फ्रीज में रख रही हूं इसमें क्या पढ़ रही है पर अफे बल पर इबल पर इसको दो ना का है कुण सा टेवल किदर ये कर रहे हैं खाना बनाए नहीं कि इतने सारे बर्तन निकल गए ना तो बर्तन धोरी में कि फोड़े से ये दो चारे बस मतलब पहले काफी सारे धोई मैंने अरभी फोड़े हैं वो फिरिश धूपी लेंगे ना तो किस वामी टेंचन नहीं रहता है बच्च लोग को लगी भूख से पानी आती जाता है बच्च लोग को भूख लगी ये खाना वांग रहे मैं वो ल इसको वाटर दे बोलो दीदी को की मैं में थोड़ी सीग मिर्ची ज्यादी हो गए ना तो बच्च लोग खाने में थोड़ा ये करें बतलब आयत को तब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहे है तो यहां पर मैं आप अनको नहीं दे रही थोड़े से चावल चावल में शक्कर लाड़ी हटा हाथ इन लोग को लटीक हजमता लेकिन नौर्मल और आज वैसे में मैंने दाल वाल कुछ नी बनाए बता एक मिनट आयत बता है को स्कॉच्च से मिक्स करा आयत और खा तो देखो गाईस हो गया बच के लिए मैं रुखी हूँ और वैसे भी मुझे भूब नहीं है मुझे ना किसी ने कमेट किया था कि आप लोग घर में आते जाते कैसा मतलब तो मैं बताती हूं कैसा आते जाते तो यहां से यहां से ना हमारे यहां पर यह कोट माले पर घर है मतलब माले पर और यहां से पिर आपके लेट लगी हुए अब आन्देरा है तो यसा बाहर जाती है बाहर एसा बाहर दोर है तो हो चुगा है बच्चों को खाना और अब हमनें नीद आई तो मैं पहले इंको सुलाती हूं और Mr. Khan अभी तग भी नहीं आए और अब हैं फिर मैं आप लोगो को बताऊगे है जो सबसे बने बच्चों को सुलाती हौँ सुबा में इसकुल लेट होता है वैसे तो जल्दी उठाओ सोनु की स्कुल में बंगी के लिए मुझे जल्दीए उना पड़ता है समझे, चलो, कर दो ये रिखे, मिस्टर खान, अभी आया हूँ गड़िस मैं, दिन बर आज भागम दोडी थी, बोड मेरे पिछे, लेट हो गया मुझे आने में, तकरीवन अभी 11, 11, 11 बज रहे, क्या है, अभी 11, 18 लोग तो सोने की तयारी पे थे, हाँ, मैंने तो बिस्तर द काल दी थी, अभी सोरे से समझ, अभी आपको खाना खनी के पार, मैं खोड़ी, निकाल रहे हूँ, आओ, इस ती बड़ी कड़ाई नहीं, मैंने निकला मुझे शौक आ रहा था, इसा खुला खुला बनाने का, इसके लिए, बहुत से प्लेट में, अब मुझे लगी है भू चुछ पुला गाड़ी के चक्क्र, मैं लाग रहा हूं, अब है वह था, बहुत सब्सक्राद में, तो वो हमारे मस्धित का खिचडा है, इस भी हमारे मस्धित के थिम्मे दारी हमारी है, तो मस्धित की जिम्मेदारी आई मतलब अब इन पे, तो अभी हम लोग 2-4 दिन में लंगरे हुसेनी मोहरम का जो खिचडा रहता ना तो हर साल बनता है मस्जिद में 20 साल इन्होंने 20 साल है समल्लोस के अंदर को मस्जिद का काम है तेज बना थोड़ा सा कीमा क्या बलते हैं को तो बिल्कुल पोड़ी भी मिलची जादी में जलती तो हो गया सबका खाना भी चलरी सोनी की तैयारी बच्चे भी सोते नी जब तक में लाइट ने बंद खोरूंगे ना जब तक बच्चे सोएंगे नी बहुत ज़्यादा थक देम है आज और इनको आज तो ये भी थके वेचे समल्लों खाना खाये जस्ट अनो ने और अभी चल सभी किया भोल रही है आज़ी कई दो खाना आसे छी सब्साह्त करन धन्しबादो planning वारिस प्र फच्थीपनन रहे प्राणे दो ऑवाड सुट गारे जूनिए फ़गा जरी गईओर है ये जरी है युडई घशनाए खाने में और दीका दाश हमाने हां बुल पोर है हमाला थ पाइरो आपि आपनेशिती सब्सक्राइइ पींतों पांप no it's a dou dou उसे पुर्डा symmetry कई पाइज हमारिन दॉसराइज हमारि आंड दूसन जंद दू क判 दीड देड़ी तेंद सब्सक्राइज हुआ एंड द॥ार रहर Сегодня इसके लिए फटाक से करना करता है कैसी मस्ती चाट नहीं काट बुरा खाट था इसके दाथ भी ऐसे हैं ना की देखो इसके दाथ देखे दाथ पता टीथ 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 नोस इयर हो आई से हो भूल गया है लिप्स आँख देखो आईस बता है इसके अंदर है वारिस के आईस को बता इसके अंदर है निका है अरे उली दाल के बता है वारिस बता तीथ कहां एं टीथ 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 नोस और से यह यह कुण शेक्स है रहे वह हैं वह है वहलas को आईस को दैसद को आईस को आई प्रावर बालिद्व मस्ट बढ़ गए था लेकिन इन मेरे मीड़ते कि बाल छोटे रखो करके तो फिर इसके लिए में छोटे कर रहे तो गए किया किया हुए थक गया हूँ तो जा नाम खाया तो किसे कपड़े पर गिराना इन्षालला हुए नेक्स ब्लोग में मिलते हैं और मुझे आरी नेंद क्योंकि मैं थक रहो ख़ुगा हुए तो खुदा था कि अच्छेसे ब्लॉग के बाद